Hello friends, स्वागत है आप सबका आपके अपने YouTube channel EaseMyInvestment में। फ्रेंड्स, BANK OF MAHARSHTRA के आज क्वार्टर फोर के रिजल्ट्स आए हैं। रिजल्ट्स काफ़ी अच्छे हैं। स्टॉक सब्सटेंशियली अपने 52 वीक हाई से लगभग 40-45% करेक्टेड भी है। आज के इस वीडियो में हम बताने वाले हैं कि अट्ठारह रुपये का ये छोटा सा शेयर क्यों आने वाले टाइम में एक बड़ा धमाका कर सकता है, बड़ा रिटर्न आपको दे सकता है, क्यों इस स्टॉक का फ्यूचर आउटलुक बहुत पॉजिटिव है। इस बारे में डिटेल में इस वीडियो में हम बात करेंगे, क्वार्टर फोर के रिजल्ट्स को डिस्कस करेंगे। फ्रेंड्स, इससे पहले भी हमने कुछ पीएसयू बैंक्स पे अपनी राय रखी थी, जिसमें केनरा बैंक और इंडियन बैंक पे हमने आपको बोला था कि आने वाला जो समय है वो पीएसयू बैंक का होगा और वहाँ पे अच्छी जो है रिटर्न देखने को मिलेंगे, और इंडियन बैंक में तो उसके बाद एक अच्छी तेज़ी देखने को मिली भी है। फ्रेंड्स, फर्स्ट मई को, कमिंग संडे को बेसिक्स ऑफ Stock market पे वन आवर्स का लाइव सेशन हमने रखा हुआ है। जो भी ज्वाइन करना चाहते हैं डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दिया है, उसमें आप अपनी डिटेल फिल कर दीजिए, हम लिंक आपको शेयर कर देंगे। सेशन फ्री ऑफ कॉस्ट है। फ्रेंड्स, जो आज BANK OF MAHARSHTRA के रिजल्ट्स आए हैं उसकी मेजर हाईलाइट्स मैं आपको बताना चाहता हूँ। बिजनेस लगभग बीस परसेंट के आसपास ग्रो हुआ है, three point three seven lakh crore bank का टोटल बिजनेस है। सबसे अच्छी जो दो चीज़ इस रिजल्ट्स में निकल के आई है, एक तो एनपीए के फ्रंट पे नेट एनपीए एक परसेंट से नीचे चला गया है, जो लिटरली बहुत बहुत ही पॉजिटिव है और बहुत बड़ा अचीवमेंट है इस बैंक के लिए। Provisioning PCR, provisioning coverage ratio ninety five percent के आसपास है और ग्रॉस एनपीए लगभग चार परसेंट के आसपास है। नेट प्रॉफिट जो है एक सौ पंद्रह परसेंट के आसपास बढ़ा है, हालांकि जो है उसमें प्रोविजनिंग जो घटी है उसका सीधा सीधा इंपैक्ट देखने को मिला है। ऑपरेटिंग प्रॉफिट लगभग ग्यारह सौ अस्सी करोड़ के आसपास आया है। निम जो है थ्री पॉइंट वन सेवन करोड़ के आसपास आए हैं। वाई ऑन वाई बेसिस पे भी फ्रेंड्स जो है प्रॉफिट बढ़कर आया है तीस परसेंट के आसपास में, और बोर्ड ने पाँच हज़ार करोड़ के आसपास की कैपिटल जो है रे, रेज करने का ऐलान किया है बेसल थ्री नॉर्म्स को कंप्लाई करने के लिए, और ये एफपीओ लेके आ सकते हैं राइट्स इशू क्यूआईपी के थ्रू या प्रेफरेंशियल अलॉटमेंट के थ्रू उस फंड को एफ वाई ट्वेंटी थ्री में रेज करने वाले हैं। फ्रेंड्स, जो दो पॉइंट्स मेरे को बहुत अच्छे लगे हैं, एक तो एसेट क्वालिटी के फ्रंट पे, दूसरी सबसे बड़ी बात कि ज़्यादातर पीएसयू बैंक्स के रिजल्ट अच्छे आ रहे हैं क्योंकि प्रोविजनिंग घट रही है, जिसकी वजह से सीधा सीधा प्रॉफिट बढ़ रहा है। पर ऑपरेटिंग प्रॉफिट फ्रंट पे मुझे कहीं भी पाँच छः दस परसेंट से ज़्यादा का इंप्रूवमेंट नहीं देखने को मिला है। कुछ बड़े बैंक्स में तो वो एक दो परसेंट के आसपास था। यहाँ पर जो जिस तरह की ग्रोथ ऑपरेटिंग प्रॉफिट में देखने को मिली है, लास्ट ईयर भी जो है फाइव ट्वेंटी के कंपैरिजन में ट्वेंटी वन में एक अच्छा जंप बीस बाईस परसेंट का ऑपरेटिंग प्रॉफिट में देखने को मिला था, उसके ऊपर बाईस तेईस परसेंट का ऑपरेटिंग प्रॉफिट में इस बार जंप देखने को मिला है, जो वाकई में ही बहुत बड़ी फिगर है। ऑपरेटिंग लेवल पर बैंक बहुत बढ़िया कर रहा है और एनपीएस लगातार घट रहे हैं। तो ऐसे में अगर ये परफॉर्मेंस कंटिन्यू रहती है, कंसिस्टेंसी के साथ इस तरह से परफॉर्म करता है, तो आने वाले टाइम में प्रॉफिट जो है काफ़ी बड़े फिगर्स यहाँ पर देखने को मिल सकते हैं। मेरा मानना है कि ये बैंक एफ वाई ट्वेंटी थ्री में जो है चौदह सौ करोड़ के आसपास का प्रॉफिट कर सकता है। एफ वाई ट्वेंटी फोर में प्रॉफिट सोलह सौ सत्रह सौ करोड़ के आसपास जा सकता है। हालांकि देखने वाली बात होगी कंसिस्टेंसी कितनी रहती है, क्योंकि जो पीएसयू बैंक्स हैं उनमें स्ट्रेस एसेट्स बहुत रहती हैं, छुपी हुई एसेट्स रहती हैं जो जो है बैंक जल्दी से डिस्क्लोज नहीं करता है, और वॉच लिस्ट काफ़ी बड़ी होती है और सरप्राइजिंगली जो है जो न्यू स्लिपेजेस इनके देखने को मिलते हैं। यही रीज़न है कि मार्केट जो है इनको इतनी अच्छी वैल्यूएशंस नहीं देता है और एक दो क्वार्टर के रिजल्ट्स अच्छे आने के बाद में कोई बड़ा जो मूवमेंट है स्टॉक्स में देखने को नहीं मिलता है। आज जो रिजल्ट्स हैं वो मार्केट आज के दौरान आ गए थे, थोड़ा पॉजिटिव नोट के साथ स्टॉक बंद हुआ है, पर कोई फायरवर्क्स देखने को नहीं मिला। अब फ्रेंड्स अब बात आती है कि फ्यूचर आउटलुक क्या है। अट्ठारह रुपये के आसपास का सीएमपी है। जब प्राइवेटाइजेशन की न्यूज़ आई थी उस टाइम जो यूफोरिया बना था वहाँ पे इकतीस बत्तीस रुपये के आसपास का हाई स्टॉक ने बनाया है, वहाँ से सब्सटेंशियली स्टॉक करेक्ट हुआ है। एफ वाई ट्वेंटी टू की जो एडजस्टेड बुक वैल्यू है उसके point eight five point nine zero के आसपास स्टॉक ट्रेड कर रहा है। पीएसयू स्टॉक के कंपैरिजन में कोई बहुत सस्ता तो नहीं है। इंडियन बैंक जैसे स्टॉक्स, केनरा बैंक जैसे स्टॉक्स इससे भी सस्ते वैल्यूएशंस पे ट्रेड कर रहे हैं, पर जिस तरह की एसेट क्वालिटी इस, इस, इस पर्टिकुलर बैंक के निकल कर आई है वहाँ पे ये वैल्यूएशंस मुझे काफ़ी सस्ते लगते हैं। मेरा मानना है फ्रेंड्स कि स्टॉक काफ़ी रीजनेबली प्राइस्ड है, हर गिरावट में आप खरीद सकते हैं दो तीन साल के व्यू के हिसाब से, पर थोड़ा सा रिस्क जो है पीएसयू बैंक्स में रहता है और बैंकिंग और एनबीएफसी के स्टॉक्स वैसे भी थोड़े हाई रिस्क वाले होते हैं, तो क्वांटिटी थोड़ा कम रखें। पर मेरा मानना है फ्रेंड्स एक SBI, Canara bank, Indian bank हमने डिस्कस किया था, BANK OF MAHARSHTRA, चार बैंक जो है काफ़ी अच्छा कर रहे हैं और ये तो कहीं ना कहीं काफ़ी बार न्यूज़ निकल के आ रही है कि प्राइवेटाइजेशन का भी कैंडिडेट बन सकता है, तो आप अपने रडार पे रखिए। काफ़ी सब्सटेंशियल करेक्शन हुई है। आने वाले टाइम में अगर फर्दर करेक्शन देखने को मिलती है, एसआईपी मोड में आप एक्यूमुलेट करके पोर्टफोलियो के हिसाब से दो तीन साल रखते हैं तो अच्छा रिटर्न आपको देखने को मिल सकता है। रिजल्ट्स बहुत बढ़िया आए हैं एसेट क्वालिटी के फ्रंट पे, ऑपरेटिंग फ्रंट पे, और इसके अलावा जो है स्टॉक काफ़ी करेक्टेड है, जिसकी वजह से काफ़ी अट्रैक्टिव यहाँ पर लग रहा है। तो फ्यूचर आउटलुक मेरे को पीएसयू बैंक्स का बहुत पॉजिटिव लगता है, पर आपको बहुत स्पेसिफिक रहना होगा। उस बैंक्स, उन बैंक से बचें जहाँ एसेट क्वालिटी की पोजीशन बहुत ख़राब है, जहाँ इंप्रूवमेंट्स हो रहे हैं, एसेट क्वालिटी सुधर रही है, जो है अच्छा बिजनेस बैंक के पास आ रहा है, ग्रोथ देखने को मिल रही है, वहाँ आप पोजीशन बना सकते हैं। Even big bull, big bull Rakesh Jhunjhunwala ने भी केनरा बैंक में लगातार अपने स्टेक बढ़ा रहे हैं और काफ़ी इंटरव्यूज़ में ये बात कह चुके हैं कि स्पेसिफिक पीएसयू बैंक्स पर वो काफ़ी पॉजिटिव हैं। मेरे को लगता है friends Canara bank, Indian bank, SBI already काफ़ी बढ़ा हुआ है और वहाँ पे उसी लॉबी में अब BANK OF MAHARSHTRA भी ज्वाइन कर रहा है। लगातार एसेट क्वालिटी सुधर रही है, प्रॉफिटेबिलिटी बढ़ रही है, आने वाले टाइम में काफ़ी अच्छे रिटर्न ये बैंक आपको दे सकता है। फर्दर आपकी कोई भी क्वेरी इस वीडियो को लेकर हो, feel free to ask me in the comment section. Video पसंद आई है लाइक कीजिए, दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। आपके अपने यूट्यूब चैनल EASEMYINVESTMENTS को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you.